आप स्टॉक मार्केट के बहुत माइनूट उसके नजर रखने वाली वक्तियों में से एक हैं। स्टॉक मार्केट में गिरावाट हुई, नर्वसनेस दर्ज की गई। उसको इस बात से जोड़ दिया गया कि बीजेपी की सीटें लोकसभा में कम आ रही हैं। और इसी वज़े से मार्केट बारवार क्रेश हो रहा है। आपकी अपनी स्टेडी क्या कहती है। देखें, सोला बार इससे भी बड़े गोते स्टॉक मार्केट ने लगाएं। इसको चुनाओं के साथ जोड़ना नहीं चाहिए। खेर अफ़ाओं के कारण ऐसा हुआ भी होगा। तो छे जुन के पहले आप बाई कर लेना, चार जुन के पहले वो सूट अप करेगा। तो इस बार पुरानी रिकॉर्ड फिर तोड़ेगा, एक लाक के पार जाएगा क्या? क्या करेगा, मैं कोई स्टॉक मार्केट के लिए आखलन नहीं कर सकता, पर नॉर्मली जब स्थीर सरकार आती है, तो स्टॉक मार्केट बढ़ता है, इसलिए मैं कहे रहा हूं कि 400 पार होने वाला है, मोदी जी की स्थीर सरकार आने वाली है, तो निश्ची तरूप से बाजा बढ़ आएगा.